तो क्योंकि आप सभी को पता है ctet का एग्जाम आपका सीबीटी मोड पर होता है, आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होता है, तो आपको ऑनलाइन प्रैक्टिस करना बहुत ज्यादा जरूरी होता है। क्योंकि पिछली बार भी जब आपका एग्जाम ऑनलाइन हुआ था तो जिन बच्चों ने ऑनलाइन प्रैक्टिस नहीं करी, चाहे कंप्यूटर पर हो आपका चाहे मोबाइल के ऊपर हो, तो उनको बहुत ज्यादा दिक्कत हुई थी अपने एग्जाम के अंदर। तो आपको अपने एग्जाम से पहले अपनी ऑनलाइन प्रैक्टिस करना बहुत ज्यादा जरूरी होता है। जब पिछली बार आपका ऑनलाइन एग्जाम हुआ था तो तभी मैंने आपके सीबीएसई का जो आपका सॉफ्टवेयर होता है उसी सॉफ्टवेयर पर अपने मॉक टेस्ट को रेडी करवा लिया था। और जब बच्चे इस सॉफ्टवेयर पर अपना एग्जाम देने गए थे तो उनको ये वाला फील हुआ ही नहीं कि वो एग्जाम देने गए हैं या घर पर जाकर प्रैक्टिस कर रहे हैं, क्योंकि सॉफ्टवेयर सेम उसी पैटर्न पर था जो आपका सीबीएसई का जो आपका पैटर्न होता है। ठीक है, तो आप लोग इन पर जाकर प्रैक्टिस कर सकते हो। तो देखिए आपको मॉक टेस्ट किस तरीके से मिलेंगे और अपडेटेड वाले के अंदर क्या क्या चीजें हैं उसके ऊपर एक बार नजर डाल लीजिए। आप देखिए सामने स्क्रीन पर आ जाएंगे, ये आपको खुल जाएंगे। ठीक है, आपको एक इससे पहले पेमेंट का गेटवे आएगा, आप लोग फोन पे पेटीएम जो भी चलाते हो उससे अपना पेमेंट करके कर देना। तो ये आगे सामने आपको अपने मॉक टेस्ट जो आपके दिख रहे हैं आपको स्क्रीन पर, टोटल जो आपके 120 है, जिसमें आपका चाहे पेपर वन हो, पेपर टू हो, हिंदी, इंग्लिश, संस्कृत, एक्स वाई जेड कोई भी आपके सब्जेक्ट हो, तो ये टोटल आपके मॉक टेस्ट आ गए जो आप सामने आपको स्क्रीन पर आपको दिख रहे हैं। ठीक है, तो इसको आप लोग ओपन कर लेना। तो जैसे मैं इसको ओपन करता हूं तो मेरे मॉक टेस्ट सामने मेरी स्क्रीन पर ये खुल जाएंगे। ठीक, तो खुलने के बाद आप लोग इसको किसी को भी स्टार्ट कर लेना। ये सामने दिख रहा है ना आपके स्टार्ट का, तो आप लोग किसी को भी स्टार्ट कर लेना, ये टोटल जितने भी है वो आपके ओपन हो जाएंगे। जैसे शुरू में हिंदी और इंग्लिश वाला दिख रहा है, अगर किसी बच्चे की हिंदी इंग्लिश नहीं है, हिंदी संस्कृत है, तो सबसे नीचे चले जाना, तो उनकी हिंदी संस्कृत आ जाएगी। जिनका सोशल साइंस के है वो सबसे नीचे चले जाना, जिनका मैथ साइंस है वो और नीचे चले जाना। तो इस तरीके से सभी आपके मॉक टेस्ट आपको दिए हुए हैं। जैसे मैं किसी को खोलता हूं, मैं किसी को ओपन करता हूं, ठीक है, तो जैसे मान लीजिए मैं पहले नंबर वाले को ही खोलता हूं, कहा गया भाई आपका, तो किसी को भी खोल लूं, जैसे दूसरे को मैंने खोला, मैंने इसको स्टार्ट किया, स्टार्ट करने के बाद मैं इसको ओपन करता हूं, तो इस तरीके का कुछ आपको सामने अपनी स्क्रीन पर आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, और जो पुराने बच्चे हैं वो लॉग आउट करके लॉग इन कर लेना, आपके अपडेट हो जाएंगे आपके। ठीक है, तो आपको कुछ इस तरीके की स्क्रीन आपके एग्जाम में भी आपको देखने को मिलेगी। मैंने कहा ना सेम सीबीएसई के पैटर्न पर मैंने इसको बनवाया हुआ है, आपको फील ही नहीं होगा आप लोग एग्जाम के अंदर हो या अपने घर के अंदर हो। तो यहां पर आप लोग क्या काम कर देना, ऐसा कुछ आपको जनरल इंस्ट्रक्शन देखने को मिलेंगे, अपने इसके ऊपर आप लोग नेक्स्ट कर देना। नेक्स्ट करने के बाद यहां पर आपको दिया हुआ है यहां पर कि I have read and understood the instruction जो आपको लिखा हुआ है, यहां पर जो आपको कॉलम बना हुआ है इस पर ओके कर देना, टिक कर देना इस पर। और टिक करने के बाद यहां पर जो आपका लिखा हुआ है I am ready to begin, इसके ऊपर आप लोग ओके कर देना। ओके करने के बाद ये सामने कुछ आपके इस तरीके से आपके खुल जाएंगे जो आपके मॉक टेस्ट है। आपके एग्जाम में भी ऐसा ही आपको देखने को मिलेगा। यहां पर आपकी क्लॉक चलेगी, यहां पर आपकी जो घड़ी चलेगी जो आपको टाइम बताएगी, जैसे आपका ढाई घंटे का आपका पेपर है, ये आपको बताएगी भाई इतना टाइम आपके पास बचा है।
यहाँ पर आपको लैंग्वेज सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिलेगा। जैसा आपके सामने स्क्रीन पर क्वेश्चन इंग्लिश में आया तो भैया आप लोग यहाँ से इसको हिंदी में कन्वर्ट कर सकते हो, ठीक है। सबसे पहला सेक्शन आपके सामने सीडीपी का आया। अब मान लो आपको मन नहीं यार सीडीपी करने का, पहले मैं मैथ को करता हूँ, वैसे कोई बच्चा करेगा नहीं पहले मैथ को, तो यहाँ से आप लोग इसको मैथ को सोल्व कर सकते हो। किसी का मन करा ईवीएस को करने का तो ईवीएस को कर सकता है, किसी का हिंदी को करा हिंदी को कर सकता है, और किसी का इंग्लिश को करा इंग्लिश को कर सकता है। किसी के पास संस्कृत लैंग्वेज हो तो संस्कृत वाला मॉक टेस्ट कर लेना तो संस्कृत आ जाएगी, ठीक है। तो इस तरीके से आपके ये मॉक टेस्ट आपके सामने आ जाएंगे। और यहां पर जो भी आपका आंसर आपको ठीक लगे आप उसको टिक कर सकते हो। जैसे बाल केंद्रित कक्षा में शिक्षक क्या है, तो कोई भी ऑप्शन आपने लगा दिया और इसको टिक करने के बाद यहां पर आपने सेव एंड नेक्स्ट करा तो यहां पर आपके क्या है, आपके यहां पर आंसर आपको यहां पर शो हो जाएंगे। शो होने के बाद जितने भी आंसर आप लोग यहां पर टिक करोगे, ठीक है, तो जितने भी आंसर आप लोग यहां पर टिक करते जाओगे सेव एंड नेक्स्ट करके, तो यहां पर आप लोग इसको लास्ट में सबमिट कर देना। सबमिट करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का आएगा, तो इसको कंटिन्यू कर देना। तो इसमें क्या है, आपका जो रिजल्ट है, रिकॉर्ड है, वो सामने आपको अपनी स्क्रीन पर आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। खुल जा भाई, जल्दी खुल जा। तो इस तरीके का आपका आ जाएगा कि भाई एक आपका सही हुआ है, एक आपका गलत हुआ है। तो इसने क्या काम करा, आपको अपना रिजल्ट बता दिया इसने आपका, ठीक है, कि एक आपका सही है, एक आपका गलत है। अब आपको चेक करना है, आपने क्या काम करा, 150 क्वेश्चन अटेम्प्ट कर लिए पूरे के पूरे ढाई घंटे में बैठकर। अब आपको चेक करना है कि कितने मेरे सही हुए और कितने मेरे गलत हुए। ये भी तो चेक करना है कि कौन से मेरे गलत हुए। तो जो आपके गलत हुए वो आपको बता दिए जाएंगे कि कौन कौन से आपके गलत हुए और कितने गलत हुए। तो यहां पर आपका स्कोर बता दिया कि भाई 150 में से इतने नंबर आपके सही हुए, ठीक है। तो जैसे आपने पहले सीडीपी का देख लिया, तो सीडीपी में आपने चेक करा भाई मेरा एक सही है एक गलत है। तो यहां पर आप लोग क्या काम करो, व्यू सॉल्यूशन आपको दिया हुआ है, तो व्यू सॉल्यूशन के ऊपर क्लिक करा आपने, तो क्लिक करने के बाद आपका यहां पर निकल कर आ जाएगा, ठीक है। चाहे तो आप लोग इसकी भी लैंग्वेज चेंज कर सकते हो, यहां पर आपका लैंग्वेज चेंज का ऑप्शन है, इंग्लिश की जगह इसको हिंदी में कर दिया। तो यहां पर देखो, यहां पर जो पहले का जो आंसर लगाया था वो हमने लगाया था थर्ड लगाया था, ठीक है, ओ सॉरी फर्स्ट लगाया था, जबकि इसका आंसर है आपका थर्ड आंसर है। करेक्ट आंसर के लिए आपका ग्रीन आपका कॉलम है, और हमारा आंसर जो लगाया था हमने रेड वाला लगाया था, और सॉल्यूशन जो आपका दिया होता है वो आपका सॉल्यूशन आपका नीचे दिया होता है। इससे क्या होगा, हमारा आंसर हमको पता लग जाएगा कौन सा सही है और कौन सा हमने गलत लगाया है, ठीक है। तो इस तरीके से आपके अपने मॉक टेस्ट होते हैं जिससे आपको अपनी तैयारी का आपका पता लग जाता है, ठीक है, कि कितनी हमारी तैयारी हो रखी है और कितनी नहीं हुई। तो इस तरीके से आपको मॉक टेस्ट के थ्रू आपकी तैयारियों का आपका पूरा का पूरा आपका डाटा आपका निकल कर आ जाता है, ठीक। तो ये रहे फ्रेंड्स आपके मॉक टेस्ट पूरे के पूरे जो मैंने आपको बताए और जिसके बारे में पूरी डिटेल दे दी। तो आप लोग गूगल पर जाइए, Sachin academy डॉट कॉम लिखिए और वहां पर जाकर आप लोग इनको अपना सोल्व करिए और अपने एग्जाम से पहले इनको देना आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा।